आज जो मैं यहां पर आपको बोलने वाला हूँ, हो सकता उसमें से कुछ बाते हैं, सुनने में आपको कड़भी भी लगते हैं, लेकिन एक एक बात सच हैं, जब भी आप दुखी होते हों, तो उसकी जर्फ एक वज़े हैं, जैसा आप चाहते हो, वैसा नहीं हो रहा है, यान जो मैं बोलने वाला हूँ, उसको ध्यान से सुने, क्या जिन्दगी ने ठेका लिया है, आपको साथ क्वाईशे पुरी करने का, क्या जिन्दगी ने आपके साथ कोई एग्रिमेंट साइंग किया था, कि वो सिर्फ और सिर्फ आपके यह साब से ही चलेगी, अरे मेरे भाई चाहते आपकी हैं, खौईशे आपकी हैं, तो अगर उसको पूरा करना है, तो उसकी जिम्मेदारी भी आपकी है, अरे जिन्दगी को कोई फर्ट नहीं पड़ता है, क्या आप चाहे जीओ या मरो, लेकिन अगर आप जीना चाहते हो, तो अपनी जिन्दगी को दोश देना पंदर, और खुद को इस लायक बनाओ, जो भी आप चाहते हो, वो खुद चल करके आपके पास में है, अपने दिमाग को सुलूशन पे फोकस कर, प्रॉब्लम्स पे नहीं, बैठे बैठे बस रोते मत रहो, कि मुझे ये नहीं मिला, मुझे वो नहीं मिला, मुझे ये चाह तो आदमी नहीं करी है, अभी तो आगे बताने ही क्या क्या करना है, आपके अंदर ताकत की कोई कमी नहीं है, बस उस ताकत को, पुरी तरह से समेट करना है, इखटा करना है, और एक जगे पर फोकस करना है, और याद रहे, फोकस रास्ते पर करना है, मन्जिल पर नहीं, क् दजारों मुश्किल आएंगे, लेकिन चाहे कुछ भी हो जाये, किसी भी हालत कोुछ झूछ देर आराम लेकिन किसी भी हालत को रुकना नहीं है, पस चलते रहे, कभी गुजरा हुआ कल, तो कभी आने वाला पल, आपको रुखने की पूरी कोशिश करेगा, कभी रिलाए तो कभी डराएगा, लेकिन आपको रुखना नहीं, बस चलते रहे, चलते रहे, चलते रहे, चलते रहे